अस्सलाम वालेकुम guys, my name is ATIFASIM Butt और आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ इफ़ स्टेटमेंट। प्रीवियस वीडियो में मैंने आपको बताया था कि हम स्टेप स्टेप करके बातें करेंगे और एक्सप्लेनेशन दूंगा आपको मैं इफ़ एल्स इफ़ और इफ़ एल्स जितनी भी डिसीजन मेकिंग स्टेटमेंट्स मैंने बताई थी कि मैं आपको बताऊंगा। तो आज की वीडियो में मैं आपको एक्सप्लेन करने वाला हूँ इफ़ स्टेटमेंट क्या होती है। इफ़ का अगर उर्दू में देखें, क्योंकि मैं उर्दू बोलता हूँ और अगर किसी और मुल्क से वीडियो देखी जा रही है तो मैं माजरत चाहूँगा। Hindi की अगर बात करूँ तो काफ़ी ज़्यादा चीज़ें सेम ही हैं। इफ़ की, इफ़ की अगर मैं बात करूँ तो होता है अगर, इफ़ अगर, मतलब कि अब आपको मैं एक रियल वर्ल्ड एग्जांपल से समझाता हूँ इफ़ स्टेटमेंट का मतलब क्या है, स्टेटमेंट क्यों यूज़ होती है। ये आप हैं और ये आपका सेल फोन है। अगर आपके सेल फोन पे कॉल आती है, अगर, वैसे नहीं मैं कह रहा, अगर आती है तो, तो आप क्या करेंगे, आप जाएंगे इस अपने फ़ोन के पास और इस कॉल को पिक करेंगे। आप अपने फ़ोन के पास जा रहे हैं, ओके, और कॉल को पिक कर रहे हैं कब, अगर, ये इफ़, अगर फ़ोन पे कॉल आ रही है। अदरवाइज़ आप कॉल किसकी पिक करेंगे, अदरवाइज़ अगर कॉल नहीं आ रही तो आप फ़ोन के पास क्यों जाएंगे, व्हाट्सएप वगैरह यूज़ करने के लिए चले जाएंगे, लेकिन कॉल जब आ रही तो कॉल कौन किसकी पिक करेंगे। तो कॉल आई, फ़ोन है, आप फ़ोन के पास जा रहे हैं, क्यों, कब जाएंगे, जब कॉल आएगी। ओके, मैं इसको दोबारा एक्सप्लेन कर देता हूँ। ये आप हैं, रियल वर्ल्ड एग्जांपल से, ये आपका फ़ोन है, मीन्स कि आप बेड वगैरह पे लेटे हुए हैं और आपका फ़ोन आपके साथ पड़ा हुआ है। ओके, तो आप अपना फ़ोन पकड़ेंगे और कॉल पिक करेंगे, जिनकी भी कॉल आई है। कब, अगर आपके फ़ोन पे कॉल आएगी तब। तो यही कंसेप्ट है इफ़ स्टेटमेंट का। ओके, अब इसे कोडिंग में किस तरह लिखा जाता है, उसके सिंटेक्स क्या है, इसको मैं आगे फर्दर इसको एक्सप्लेन करता हूँ। सिंटेक्स क्या है इसका, इफ़ लिखा जाता है, कीवर्ड है इफ़, सारा कुछ छोटा लिखना है, आई भी छोटा लिखना है, एफ भी छोटा लिखना है। देन पैरेंथेसिस दो लगाई जाती हैं और इसके अंदर डाली जाती है कंडीशन। मैं भी आपको बताता हूँ कि कंडीशन क्या कंडीशन होती है। हमारे वाले केस में रियल वर्ल्ड वाले एग्जाम्पल में क्या कंडीशन थी कि जब कॉल आ रही थी तो आप कॉल सुन रहे थे। ओके, कंडीशन तब यही थी ना कि कॉल आएगी तो कॉल पिक करेंगे ना, बट यहाँ पे कुछ कंडीशन चेंज होगी। अगर एक कंडीशन ट्रू होती है, मीन्स कि अगर एक कंडीशन सही साबित होती है इंसानी दिमाग के मुताबिक, तो उसे, या मशीनी दिमाग यानी मशीन के मुताबिक भी और इंसानी दिमाग के मुताबिक भी, तो अंदर का कोड जो है, यानी कि जो ब्रैकेट्स लगी हुई हैं, एक ये और ये, इसके अंदर का कोड जो है उसे रन कर दो।
ओके, ये कंडीशन क्या, कौन सी कंडीशंस होती हैं? ये कंडीशंस होती हैं रिलेशनल एंड लॉजिकल ऑपरेटर्स पे मबनी, depend on relational and logical operators. Okay, तो रिलेशनल और लॉजिकल ऑपरेटर्स कौन से होते हैं? अगर आपने मेरी वीडियो नहीं देखी तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि रिलेशनल एंड लॉजिकल ऑपरेटर्स जान लें पहले, क्योंकि वो बड़ा इंपॉर्टेंस रखता है इन if statement. ओके, इसी playlist में होगी, कहीं स्टार्टिंग में कोई नाइन टेन इलेवन नंबर पे होगी। नोट सुन लें एक, if condition is true, यानी कि इसके अंदर जो कंडीशन आ रही है, अभी मैं बताऊंगा, एग्जांपल देता हूँ अभी मैं आपको। अगर ये कंडीशन ट्रू होती है फिर ही कोड रन करेगा। कौन सा वाला कोड? इसके इस इन ब्रैकेट्स के अंदर जो लिखा हुआ है ये वाला कोड, इन ब्रैकेट्स के अंदर जो ये वाला कोड लिखा हुआ है। अगर कंडीशन ट्रू नहीं है तो कोड रन नहीं करेगा। इसको और एक्सप्लेन करता हूँ एग्जाम्पल से। एग्जाम्पल मैंने दी हुई है कि इफ फाइव ग्रेटर देन फोर, तो फाइव ग्रेटर देन फोर होता है, बिल्कुल होता है, तो कंडीशन ट्रू होगी ना, ट्रू है ये बात, ये बात ट्रू है। अब जो मैंने बात की थी कि रिलेशनल और लॉजिकल ऑपरेटर्स की, तो यहाँ पे मैंने डाला हुआ है रिलेशनल ऑपरेटर ग्रेटर देन का साइन। ओके, अगर कंडीशन ट्रू होती है तो अंदर वाला कोड रन कर दो, तो ये कंडीशन ट्रू हो रही है तो see I want to be a programmer. Okay, तो ये कंडीशन ट्रू होगी ना, तो वो जो आपको रियल वाले एग्जांपल दी थी ये उसी तरह ही काम कर रहा है कि अगर फाइव फोर से बड़ा होता है जो कि है तो कंडीशन रन कर दो। इसको मैं और फर्दर एक्सप्लेन करता हूँ प्रैक्टिकली, तो चलते हैं कोड में। सो गाइस, इंक्लूड आई स्ट्रीम ले लिए मैंने, इंक्लूड कोनियो डॉट एच ले लिए, यूजिंग नेम स्पेस ले लिए, मेन ले लिया है, पेरेंथीसिस डाल दिए, तो सारी बेसिक सी चीज़ें हैं। ओके, अब मैं यहाँ क्या करता हूँ, दो वेरिएबल्स ले लेता हूँ, int a is equal to ten और int b is equal to twenty। Fine. अब मैं कहता हूँ, अब मैं यहाँ पे लगाऊंगा इफ, इफ यानी कि अच्छा, अगर मैं यहाँ पे करता हूँ C out I want to be a programmer. Okay, इसको अगर मैं रन करवाऊँ, एग्जीक्यूट में जाऊँगा, कंपाइल एंड रन, एफ इलेवन से भी हो जाता है, तो यहाँ पे शो होना चाहिए want to be a programmer. Okay, but मैं चाहता हूँ कि कब शो हो, कब शो हो, अगर ए बी से बड़ा ना हो, अगर ए बी से बड़ा ना हो, ए बी से छोटा हो, तो इफ, इफ लगाऊंगा। इफ एक की वर्ड है, देखें बोल्ड में भी हो जाएगा, अभी ये बोल्ड में कुछ नहीं हो रहा, अभी भी ये बोल्ड में नहीं हो रहा, ये अब बोल्ड में हो जाएगा। देन यहाँ पे लिखूंगा ए स्मॉलर देन बी, और यहाँ से ये तो मेन का एक है ना ब्रैकेट और ये इफ की ब्रैकेट। तो अगर ए बी से छोटा है तभी ये अंदर का कोड रन करे, अदरवाइज ना करे। ये कंडीशन जब ट्रू होती है तभी अंदर वाला कोड रन होता है। तो अभी कंडीशन ट्रू हो रही है, बिल्कुल हो रही है, तो अब आ रहा है। ओके, अब मैं क्या कहता हूं कि अगर ए बी से बड़ा होता है अगर ए बी से बड़ा होता है तभी कोड रन करे। अभी ए बी से बड़ा है नहीं है, ये कंडीशन ट्रू नहीं है, तो ये रन नहीं करेगा, ये वाला कोड रन नहीं करेगा। ओके, अगर मैं यहाँ पे कर देता हूँ थर्टी और अब यहाँ पे कंडीशन ट्रू हो गई है क्योंकि ए बी से बड़ा है, तो इस वजह से जब कंडीशन ट्रू होगी तो अंदर वाला कोड ऑब्वियसली रन करेगा, रन कर रहा है। ओके, ये तो बात होगी सिर्फ रिलेशनल ऑपरेटर्स की। अब इसको फर्दर थोड़ा और डीप लेके जाते हैं, लेके जाता हूँ मैं यहाँ पे लॉजिकल ऑपरेटर भी लगाता हूँ कि अगर ए बी से बड़ा होता है, ओके, और बी ए से छोटा होता है। अब, अब मैं इसको ये इस चीज़ को एक्सप्लेन नहीं करूँगा इतना डीपली क्योंकि ये मैं एक्सप्लेन कर चुका हूँ अपनी वीडियो में, जिस जो वीडियो थी लॉजिकल ऑपरेटर्स। ए अगर बी से बड़ा होता है और मीन्स के एंड इसके साथ साथ बी ए से छोटा अगर होता है, इस, इस लॉजिक, इस वाले लॉजिकल ऑपरेटर में क्या होता है कि दोनों कंडीशंस ट्रू होंगी तो आंसर ट्रू आएगा, ठीक है। तो ए बी से बड़ा है, जी बी बिल्कुल है, और बी ए से छोटा है, जी बिल्कुल है, तो मीन्स के अब इसके अंदर क्या आ जाएगा, ट्रू आ जाएगा, ये ट्रू होगी, ठीक है। अगर मैं इसको कंपाइल और रन करवाऊँ तो I want to be programmer आ रहा है। ओके, और अगर आपको समझ नहीं आ रही तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप लॉजिकल और रिलेशनल ऑपरेटर वाली जाके वीडियो देख लें। ओके, अब यहाँ पे मैं एक स्टेटमेंट फॉल्स डालता हूँ। ए बी से बड़ा है, जी है, बी ए से बड़ा है, नहीं है, तो एंड में दोनों का ट्रू होना ज़रूरी है, फिर ही यहाँ पे ट्रू आएगा। तो अगर मैं इसको एफ इलेवन करवाता हूँ तो अब नहीं आएगा। ओके, तो यहाँ पे लॉजिकल ऑपरेटर्स भी मैंने लगा दिए हैं और एक और एग्जांपल मैं आपको दिखा देता हूँ, फिर इस वीडियो को एंड कर देता हूँ, वो वीडियो इस वीडियो को एंड कर देता हूँ और यहाँ पे मैं ट्वेंटी कर देता हूँ। अब यहाँ पे रिलेशनल ऑपरेटर ही डालूंगा। अगर ए बी के इक्वल है तो इस प्रोग्राम को रन कर दो। ओके, अगर ए बी के इक्वल नहीं है तो फिर इस प्रोग्राम को रन करो, जो कि नहीं होगा। क्यों नहीं हो रहा? क्योंकि ए, ये स्टेटमेंट फॉल्स है, ट्रू नहीं है। तो ये इफ के अंदर स्टेटमेंट ट्रू होगी देन ही अंदर वाला कोड रन होगा। गाइस बस इतना ही था इफ स्टेटमेंट में। नेक्स्ट वीडियो में बाद में करूंगा इफ एल्स क्या होता है, देन एल्स इफ क्या होता है, और आगे स्विच स्टेटमेंट के बारे में बात करूंगा। और टिल देन किसी की, हाँ, कोई किसी की कोई क्वेश्चन है, क्यूरी होगी तो ज़रूर पूछिएगा। और जिनको इन चीज़ों की समझ नहीं आई, ये नॉट इक्वल टू और ग्रेटर देन लेसर देन और लॉजिकल ऑपरेटर्स की, रिकमेंड मैं करूँगा playlist में जाएं मेरी और वीडियो देखें मेरी लॉजिकल एंड रिलेशनल ऑपरेटर, और आई होप आपको समझ आ जाएगी। आने वाली वीडियोस में मैं आपको बताऊंगा तीन डिसीजन मेकिंग स्टेटमेंट्स के बारे में। But till then thanks for watching this video. खुदा हाफिज़।